नमस्कार दोस्तों कैसे हो सभी तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रवरतन सिपाई की बारे में प्रवरतन सिपाई क्या होते हैं इनके क्या वर्क होते हैं साथ ही पुलिस कॉंस्टेबल और प्रवरतन सिपाई में क्या डिफरेंट है वर्क के समंद में पू को एक notification आउड किया जाएगा प्रवरतन सिपाई का और इसका जो Department रहता है पर तो आपका हो गया प्रवरतन सिपाई और एपाटमेंट रहता है दोस्तों विभाक का नाम कहा सकते हैं तो परिभान विभाक की अंदरगत आता है आपका और इसमें जो एसका criteria रहता है कापी जादा रहता है 18 से 42 वर्ष के candidates इसके लिए apply कर सकते हैं और जिसका वेतन मान जो होता है पुलिस constable के according रहता है 5200 से लेकर 20200 तक रहता है और grade जो वेतन होता है इसका वो 2000 तक रहता है जैसे कि आपको पता है कि जो प्रवतन सिपाई है न ये basically जो work करता है ये उत्राखन परिवहन विभाग के अंतरगत करता है परिवहन की निग्रानी करता है इसका बिस्वेसिली वर्क जो होता है वो एक enforcement की तरह ही होता है यानि कि इसका एदि हम बात करें प्रवतन सिपाई की English का translation का तो इसका जो होता है enforcement officer होता है और enforcement सिपाई के रूप में इसे जाना जाता है बाइचांस कोई गाड़ी सड़क पर चल रही है क्या वो जो वहन है या फिर कोई motor vehicle cycle जो भी है वह नियम के according मोटर वहन के नियम के according चल रही है या नहीं चल रही है यह दिन नहीं चल रही है तो उससे enforce किया जाता है उसके वह सारे परपत्र लिए जाते हैं जैसे कि वहान की जितने भी परपत्र होते हैं जैसे कि RC हो गया और साथ ही जो insurance हो गया और fitness हो गया साथ ही उसका किस छेत्र में permit है कि छेत्र में वहो चल सकता है वहो गाड़ी तो वह सारी जो परपत्र होते हैं वह सारे certificate को देखना यह एक enforcement यानि परवरतन सिपाई का work होत है जब परवरतन सिपाई अब यह खोद तो नहीं करते हैं लेकिन मलब जब इनको आदेश दिया जाता है परवरतन अधिकारी के द्वारा तो परवरतन सिपाई तब जो चालक है उससे वह सारे परपत्र लेता है और जो परपत्र होते हैं वह परवरतन सिपाई यानि enforcement जो वो प्रवरतन अधिकारी को ये देता है उसके बाद जब प्रवरतन अधिकारे इन सारे प्रवत्र को देखता है और प्रवत्र को लेकर सम्मंदित जब अधिकारी उसे देखता है और अधिकारी प्रवत्र देखने के बाद जो भी स्तिती बनती है अगर गाड़ी का चालान कर करने की स्थिति हो तो वह गाड़ी को बंद करता है यदि गाड़ी को छोड़ना है तो वह गाड़ी को छोड़ देता है चालान करने की स्थिति में और बंद करने की स्थिति में जो परिवर्तन सिपाई है मलब परिवर्तन सिपाई जो होता है वह गाड़ी में बैठता है और रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् इनका चालान काट सकता है ठीक है तो परिवर्तन सिपाई के इस तरहों के कारी होते हैं यहीं हम बात करते हैं पुलिस कॉंस्टेबल की पुलिस कॉंस्टेबल वस परिवर्तन सिपाई ठीक है एक और तो अब बात मान के चलें डिपार्टमेंट की बात करूं यहीं पुलिस कॉ पुलीस विभाग में जबकि यह आता है आपका परवतन सिपाई परिवहन विभाग में जब कि मैंने आपको अभी बताया ठीक है तो डिपार्टमेंट के हैं अलग-अलग है और एक और परवतन सिपाई जो है वहनों के जो चेकिंग बगएरा है वह परवतन अधिकारी के नि करता है प्रवतन सिपाई की निगराणी में उसके आग्या की अकॉर्डिंग वह यह सारी साइटिफिकेट बएगरए प्रिवतम receptors आधिकारी के आधिश के according करता है अब बात करते हैं Police Constable जैसे की जानते हैं कि की इसका जो Кто होता है थाने में और इसके बाद जब ground पर किसी परकार का action होता है अपराथ के संब्ध में तो ये ground पर भी duty करते हैं साथ ही हम बात करते हैं तीसरा point दो रहता है किसी भी case की जाँच परताल में क्या करते हैं करते हैं को आपरेट करते हैं ठीक है तो ये शहयूग करने का काम करते हैं किसी भी जाँच कोई भी case बगर है और साथ ही जो इनका सबसे biggest work होता है वो होता है किसी भी बड़े आईजन जैसे कि जुलूस बगर हो निकल लाया और सभा हो रही है में सुरक्षया और ब्योस्ता बनाया रखना साथ ही ये दिया हम बात करते हैं कोट में कोई भी पेरवी हो रही है या फिर पेशी हो रही है तो उस दोरान डूटी देना शांती अस्पताल में जो कैदी बगर है जो इलाज के लिए क्यदी को ले जाते है तो और यह विचला धिन कैदी है तो उनकी भी क्या करना निगरानी रखना ये एक प्लिस कॉंश्टेबल का कारी होता है साथी जो सरकारी ऑफिशर है या फिर जन परतनेदी है उनकी भी सुरक्षा करना इनका एक important दाईत तो होता है important duty होती है इसके अलावा senior अधिकारी द्वारा जो भी विभागी कारी इनका सौपे चाते हैं उनको पूर्ण करना इनका work होता है तो आप समझ के हैं कि परवरतन सिपाई है और police constable है इनके जो work हैं काफी different है लेकिन जो इनकी educational qualification है 12th pass है जबकि एदर बात करें age limit का तो age limit जो है जहां 18-23 वर्ष के इनडेट्स पूलिस constable में apply कर सकते हैं वहीं दूसरी ओर हम बात करें परवरतन सिपाई यहीं इनफोर्समेंट सिपाई की तो इसके लिए 18-42 वर्ष के candidates एपलाई कर सकते हैं साथ जो grade पे रहता है आपका same ही रहता है लेकिन age का जो factor है वो अलग है यदि हम बात करें syllabus की तो syllabus भी आपका same रहेगा जैसा police constable का है ठीक है तो जल्द ही इसका एक notice जारी किया जाएगा यह विग्यप्ति आने वाली है इसी week में जो जैसे ही latest update आती है आपको तुरण जानकारी मिल जाएगी यदि चैनल पर नए हैं चैनल को जरू सब्सक्राइब करें latest भरती update पाने के लिए तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी पाने के लिए आप टेलिग्राम चैनल को भी जोईन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो की description में दी गया है तो वहां से आप direct जोईन कर सकते हैं